बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल 77 डिस्कस करेंगे। मॉड्यूल 77 है sorting a memory mapped file. ये जस्ट एक सिंपल सी एग्जांपल है। इस एग्जांपल के अंदर हमारे पास एक फ़ाइल होगी, उस फाइल के अंदर डेटा पड़ा हुआ है और हम मेमोरी मैप्ड तरीके से उस डेटा को रीड करेंगे और उसके अंदर जो डेटा पड़ा हुआ है उसको सॉर्ट करके वापस फाइल के ऊपर राइट कर देंगे। आ, ये काम करने के लिए क्यू सॉर्ट का फंक्शन यूज़ होगा। क्यू सॉर्ट का फंक्शन ऑलरेडी ये लाइब्रेरी फंक्शन है सी के अंदर, आप उसको यूज़ कर सकते हैं, बनाने की ज़रूरत नहीं। तो आए इसकी कोड की तरफ चलते हैं। तो इसके अंदर हमारे पास एक फ़ाइल है और वो फ़ाइल जो है उसके अंदर हमारा डेटा पड़ा हुआ है, हमारा रिकॉर्ड पड़ा हुआ है। वो रिकॉर्ड जो है इस डेटा स्ट्रक्चर के मुताबिक रिकॉर्ड पड़ा हुआ है। उसके अंदर दो फील्ड्स हैं, एक की की फील्ड है और दूसरी फील्ड जो है वो डेटा की फील्ड है। की के बेस के ऊपर हमने सारी जो है सॉर्टिंग करनी है। तो ये की कंपेयर का फंक्शन यहाँ पे हमने बनाया हुआ है अपने क्यू सॉर्ट के फंक्शन के लिए। तो ये in the end of the program ये लिस्टेड है। अच्छा, अब आगे चलते हैं। यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, हमें उसी तरह से ही फाइल क्रिएट हुई, हैंडल आ गया आपके पास। मैप करने के लिए अब इसको हमने वो सारे इसके ऊपर चेक्स वगैरह परफॉर्म किए और चेक्स परफॉर्म करने के बाद हमने यहाँ पे क्रिएट फाइल मैपिंग कर दी और वो जो फाइल हैंडल था उसको यूज़ करके ये यहाँ पे हमारे पास मैप आ गया। रीड राइट के लिए हमने इस फाइल को ओपन किया। रीड भी कर सकते हैं, राइट भी कर सकते हैं। जो भी फाइल साइज़ था उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पे हमने फाइल साइज़ वगैरह भी स्पेसिफाई कर दिया। कोई एरर वगैरह सब कुछ नहीं है तो हम इधर मैप के ऊपर आ गए। मैप के अंदर हमने क्या किया कि हमने अब उसके ऊपर एक मैप बना लिया, इस हैंडल को, इस मैप को यूज़ करते हुए एक व्यू बना लिया, मैप व्यू कर लिया। ये हमारा मैप है और हमारे पास व्यू आ गया पी फाइल और ये ऑल एक्सेस है, रीड भी कर सकते हैं, राइट भी कर सकते हैं। ठीक है, तो पहले हमने रीड राइट के लिए ओपन किया था तो उसके साथ ये कंपैटिबल है। शुरू में आप देखें जब आपने फाइल ओपन की है तो ये जेनेरिक रीड है और साथ ही जेनेरिक राइट है। तो रीड राइट आप दोनों ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हैं। चुनाचे ये इधर पेज रीड राइट उसके साथ कंपैटिबल है और फाइल मैप ऑल एक्सेस भी उसके साथ कंपैटिबल है। अगर कंपैटिबिलिटी नहीं होगी एरर आ जाएगा और आपकी एक्सेप्शन पकड़ लेगी। अब यहाँ से हमारी एक्सेप्शन शुरू होगी। ये क्यू सॉर्ट का यहाँ पे सिंपली हमने फंक्शन अप्लाई कर दिया। पी फाइल में से हम रीड कर रहे हैं और जो भी हमारा फाइल का साइज़ है उसको हमने रिकॉर्ड साइज़ के साथ डिवाइड कर दिया और हर आइटरेशन पे हम रिकॉर्ड साइज़ जितनी वैल्यू को उठाएंगे और उसको सॉर्ट करेंगे। ये की कंपेयर का फंक्शन जो क्यू सॉर्ट को रिक्वायर्ड होता है जिसकी मदद से वो सॉर्टिंग करेगा। तो ये फंक्शन जो है ये उसी फाइल में से, बिल्कुल फाइल में से ऐसे डेटा उठा रहा है जैसे कि अरे में से उठा रहा हूँ।
बिल्कुल मेमोरी की तरह, उसको मेमोरी की तरह ट्रीट कर रहा है। आपको फाइल में से बार बार रीड करके अरे के अंदर नहीं रखना पड़ा। तो कितनी आसानी है, कितनी ज़्यादा प्रोसेसिंग इसी वजह से आपकी बच रही है कि आपको बार बार फाइल में से रीड करके मुख्तलिफ अरेज़ के अंदर पुट करके और फिर उन अरेज़ को सॉर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्टली फाइल में से इसी तरह रीड करें एज if के वो अरे हो, तो कितनी आसानी होगी। और सिंपली इस एक क्यू सॉर्ट की कॉल से ही आपने सिंपली फाइल के अंदर पड़े हुए डेटा को ईजीली सॉर्ट कर लिया। बाकी सब कुछ उसी तरह ही है आपके पास। इन द एंड जब बाकी सारी आपकी एक्सेप्शन हैंडलिंग है, इन द एंड जब अगर किसी वजह से एक्सेप्शन अकर होती है तो यहाँ पे आपने एक्सेप्ट के क्लॉज के अंदर वही रखा हुआ है, मैप को अनमैप कर देंगे, व्यू को अनमैप कर देंगे और मैप का हैंडल जो है क्लोज़ कर देंगे, फाइल का हैंडल भी क्लोज़ कर देंगे। और ये इधर की कंपेयर वाला भी आपका फंक्शन है, पी वन की और पी टू दोनों कीज़ जो हैं उनके आपस में की साइज़ की बेस के ऊपर वो वैल्यू रिटर्न करता है, कंपैरिजन रिटर्न करता है। कंपेयर का यहाँ पे फंक्शन है और कंपैरिजन इन दोनों कीज़ का कंपैरिजन रिटर्न करेगा, आपको पता चलेगा कौन सी वैल्यू लेसर या ग्रेटर है। तो ये फंक्शन यूज़ करते हुए वो पूरी फाइल जो है क्यू सॉर्ट का फंक्शन जो है सॉर्ट कर देगा।